असलाम अलेकम students आज हम stanza की explanation को study करेंगे in this stanza the poet talks about शायर बात करता है the result of planting a tweak एक टेहनी को लगाने के नतीजे के बारे में बात करता है tweak tweak student कहते है टेहनी एक पोदे की छोटी ब्रांच उसे कहते है tweak शी इस ख्याल पर है यह लाएगा फ्रेशनेस ताज़गी एंड बिसाइड प्लाट और इस पौदे के इलावा देर बेंडिंग बेंड कहते हैं जुगना बेंडिंग जुखे हुए एंड बूविंग और हरकत करते हुए ग्रास ब्लेज यानि ग्रास के पते विच विल बी जो के फ्लटरिंग फ्लटरिंग कहते हैं लहलहाना इनदी ब्लोईग बिंड इनदी ब्लोईग बिंड चल्दी हवा में लहलहाना शायर इस ख्याल में है कि इस पोदे की तादगी के इलावा जुके हुए और हरकत करते हुए गास के पते होंगे जो के चलती हवा में लहलाएंगे फ्लर्टरिंग लहलाएंगे अब आपने इस स्टेंदर की एक्स्प्लेनेशन को भी याद करना है उसके बाद आज से हम स्टार्ट करेंगे एसे एसे नमर वान एन अन फोगेड़ेबल इंसिडेंट और माई लाइफ अन फोगेड़ेबल जिसे बुलाया ना आ जा सके An unforgettable incident of my life मेरी जिन्दगी का नाम बुलाया जा सकने वाला आज़सा The road, सड़क in front of my school मेरे स्कूल के सामने in front of इसका मतलब होता है के सामने My school, मेरे स्कूल के is a narrow and busy one Narrow, तंग है and busy one और मस्रूफ है मेरे स्कूल के सामने की सड़क तंग और मस्रूफ है Every afternoon, हर दुपहर at dispersal time Dispersal time student कहते हैं लोगों का पहल जाना यानि के छुटी का time छुटी के वक्त The road becomes crowded सरक बर जाती है With children, बच्चों से, bicycles, bicycles, cars, cars and buses और busों से We have to be careful हमें एहत्यात करनी परती है Not to be the cause of an incident कि किसी हाथसे का सबब ना बन जाए I have observed, मैंने देखे है One of the incidents इन में से हाथसे That happened near my school जो के मेरे स्कूल के पास हुए It is really an unforgettable incident of my life ये मेरी जिन्दिगी का वाकिए एक नाम बुलाया जासकने वाला हाथसा है Unforgettable नाम बुलाया जासकने वाला incident हाथसा ओव मैं लाइफ मेरी जिन्दिगी का Students, अब आपने इस सेसे को भी यहाँ तक याद करना है बागी कैसे हम कल अगली वीडियो में स्टड़ी करेंगे Thank you students, Allah Hafiz